हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे चैनल ramgarh tech में। दोस्तों, आज का बहाली का अपडेट निकाला गया है, वो झारखंड के जिला हजारीबाग की तरफ से निकल कर आया है, जिसमें लगभग साढ़े तीन हज़ार बहाली का अपडेट बताया जा रहा है। और आपको बता दें, इसमें क्वालिफिकेशन मिनिमम जो बताया गया है पाँचवीं पास से लेकर ग्रेजुएशन और पीजी भी अगर आप पास है, अगर इंटर पास है, मैट्रिक पास है, तो सभी लोग फॉर्म को अप्लाई कर सकेंगे। आपको बता दें, इसमें बहुत ही अच्छी अच्छी पोस्ट की यहाँ पर निकाली गई है, जैसे कि होमगार्ड हो गया, बार्बर हो गया, प्लम्बर हो गया, इलेक्ट्रीशियन हो गया, फिटर हो गया, वेल्डर हो गया, कैशियर गार्ड हो गया। तो बहुत सारे यहाँ पर बहाली का अपडेट निकाला गया। और इसमें बता दें, और ये बहाली का जो अपडेट निकल कर आया है श्रम नियोजन एवं प्रशिक्षण विभाग की तरफ से निकाला गया है, जो कि इसका बहाली जो है डायरेक्ट बहाली होने वाला है। और इसका टाइमिंग और डेट जो बताया गया है 26 सितंबर 2018 सुबह 10 बजे से शाम 4 बजे तक इसका टाइमिंग बताया गया है। तो आपको उसी समय बहाली लिया जाएगा। तो चलिए, क्या कुछ खबर निकल कर आया है आज के इस वीडियो में आपको पूरा डिटेल में बताएंगे। बस आपसे रिक्वेस्ट करेंगे कि वीडियो को आप पूरा देखिएगा। अगर आप भर्ती में शामिल होना चाहते हैं और अप्लाई करना चाहते हैं तो हमारे वीडियो को पूरा देखिएगा। तो बिना टाइम गवाए वीडियो को शुरू करते हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपको हम प्रूफ दिखा देना चाहते हैं। देखिए दोस्तों, ये अपडेट जो निकाला गया हिंदुस्तान के अखबार 23 सितंबर 2018 के अखबार में इसे निकाला गया है। आप इसके तेरहवें नंबर पेज में जब आएंगे तो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। देखिए यहाँ पर इसका अपडेट लगाया गया है। आप चाहे तो ई पेपर हिंदुस्तान में जाकर भी आप ऑनलाइन से देख सकते हैं, या फिर आप मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में चले जाइए, वहाँ पे मैं इसका लिंक छोड़ दूंगा, उस पर क्लिक करके आप इसका एडवर्टाइजमेंट खोलकर खुद भी चेक कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर जो अपडेट निकाला गया है आपको यहाँ पे नीचे में दिख रहा होगा, श्रम नियोजन एवं प्रशिक्षण विभाग अवर प्रादेशिक नियोजनालय हजारीबाग। तो झारखंड सरकार द्वारा यहाँ पर प्रादेशिक नियोजनालय के द्वारा यहाँ पर हजारीबाग में दंतोपंत ठेंगड़ी रोजगार मेला 26 सितंबर 2018 को लगना है। और यहाँ जो बताया जा रहा है, यहाँ पर जो डिटेल निकाला गया है, बेरोजगार युवाओं युवतियों को निजी क्षेत्र में नियोजन के अवसर उपलब्ध कराने के उद्देश्य से नियोजनालय एवं प्रशिक्षण तत्वावधान में अवर प्रादेशिक नियोजनालय हजारीबाग द्वारा 26 सितंबर 2018 को सुबह 10 बजे से स्थानीय औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान परिसर सिंदूर हजारीबाग। तो इसका एड्रेस आप नोट कर लीजिए, स्थानीय औद्योगिक शिक्षण संस्थान परिसर सिंदूर हजारीबाग। इस एड्रेस में आपको दंतोपंत ठेंगड़ी रोजगार मेला 2018 का आयोजन किया जाना है। रोजगार मेला निम्नलिखित योजनाओं के उपस्थिति रहने में सहमति प्रदान की है। तो यहाँ बताया जा रहा है कि इस एड्रेस पर रोजगार मेला लगने वाला है, जो कि इसका तारीख बताया गया है 26 सितंबर 2018 सुबह 10 बजे से चालू हो जाएगा। और देखिए यहाँ पर लगभग मैं आपको बता दूं, यहाँ पर लगभग 20 कंपनी आएगी और रोजगार देगी। तो देखिए सबसे पहले हम कंपनी का नाम आपको बताएंगे, उसके बाद यहाँ पे आपको हम सीट वगैरह भी बता देंगे कितनी कितनी सीट इसमें मिलेगी और इसमें क्वालिफिकेशन और सैलरी वगैरह भी सारा कुछ इसमें दिया हुआ है। आपको जो पोस्ट में समझ में आता है आप उसमें भरिए, आप जो भी क्वालिफिकेशन से पास है आप उसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए हम पहले कंपनी का नाम बता देते हैं, मतलब आपको कहाँ पे काम करवाया जाएगा, मतलब आपका नौकरी कहाँ पे लगेगा, कहाँ पे आपको जॉब दिया जाएगा, वो हम आपको बता देते हैं। देखिए एक नंबर में यहाँ पे लिखा हुआ जमशेदपुर का कंपनी है, आपको यहाँ पे नौकरी लगेगा। अगर आप इसके अकॉर्डिंग अप्लाई करते हैं तो इसमें दो पोस्ट यहाँ पर लगभग तीन पोस्ट बनाया गया है। उसके बाद देखिए दूसरे नंबर में देखिए रांची का कंपनी है। तीसरा नंबर का जो कंपनी का नाम है रांची है दोस्तों। चौथा नंबर का कंपनी जो है ये जमशेदपुर का कंपनी है। पाँच नंबर में देखिए रांची है, सिक्स नंबर में भी रांची है, सेवन में यहाँ पर देखिए हरिद्वार का बताया जा रहा है और एट नंबर में आप देख सकते हैं हरिद्वार का ही कंपनी बताया जा रहा है। नाइन में, टेन में भी हरिद्वार का बताया जा रहा है। इलेवन के लिए अगर आप अप्लाई करते हैं तो गुजरात का बताया जा रहा है और उसके बाद ट्वेल्व, थर्टीन, फोर्टीन में देखिए रांची का बताया जा रहा है। ट्वेल्व में जो है इंदौर का बताया जा रहा है, इंदौर की कंपनी है। अगर आप इसमें अप्लाई करते हैं तो यहाँ पर देखिए इसका पोस्ट का नाम बताया गया, अठारह से तेईस साल तक के लोग भर सकेंगे और इसमें ग्यारह हज़ार रुपया प्रति महीना दिया जाएगा। अब देखिए यहाँ पर चौदह नंबर में देखिए रांची जोमेटो कंपनी, जो कि यहाँ पे इसमें खाने वगैरह का काम होता है, खाना डिलीवर होता है, तो वो सब का यहाँ पर यहाँ पे कंपनी खुला है, तो आपको उस कंपनी में रह के काम करना होगा। उसके बाद पंद्रह नंबर का जो यहाँ अपडेट बताया गया रांची का है दोस्तों। उसके बाद सोलह नंबर में आप आएंगे तो गुजरात आ जाएगा। सत्रह नंबर में तमिलनाडु का कंपनी है, अठारह नंबर में तमिलनाडु, उन्नीस नंबर में भी तमिलनाडु और बीस नंबर में रांची का कंपनी है। तो ये सब सारी कंपनी है जो यहाँ पर पोस्ट बाय पोस्ट देखिए यहाँ पे जॉब निकाली है। आपको जो जॉब समझ में आता है वो आप कर सकते हैं। सिक्योरिटी गार्ड में अगर अप्लाई करते हैं तो पंद्रह सौ सीट यहाँ पर बताया गया है और देखिए इसमें नाइन्थ पास से लेकर मैट्रिक पास वाले लोग फॉर्म को भर सकेंगे। इसमें अट्ठारह साल से पैंतीस साल तक के लोग फॉर्म को अप्लाई कर सकेंगे। एक्सपीरियंस वगैरह इसमें कुछ नहीं मांगा गया है और आपको जो सैलरी दिया जाएगा देखिए काफ़ी अच्छा सैलरी दस हज़ार रुपया प्रति महीना आपको दिया जा रहा है। उसके अलावा देखिए यहाँ पे अट्ठारह हज़ार, ग्यारह हज़ार, तो ये सब सारी यहाँ पे सैलरी दी जा रही है। तो पोस्ट बाय पोस्ट यहाँ पे दिया जा रहा है। अगर आप हायर क्वालिफिकेशन से पास है तो आपको काफ़ी अच्छा यहाँ पर पोस्ट मिल जाएगा। जैसे कि देख सकते हैं सोलर टेक्निकल यहाँ पे है। उसके अलावा यहाँ पर आप देख सकते हैं असिस्टेंट है, अकाउंटेंट है, तो बहुत सारा यहाँ पर बहाली का अपडेट निकाला गया है। आपको जो भी बहाली में अप्लाई करना है बस आप इसका प्रिंट ले लीजिए और आपको जो भी कंपनी में जाना है, आप जो भी कंपनी में जाएंगे आपको वहीं पे काम करना होगा, वहीं पे रह के काम करना होगा। दोस्तों ये प्राइवेट काम होगा और आपको हर महीना टाइम से सैलरी दिया जाएगा। अगर आप रोज़गार नहीं है आपके पास, अगर आप बेरोज़गार हैं तो आप ज़रूर से जाइए यहाँ पे काम कीजिए और पैसा कमाइए। तो इस प्रकार से जॉब झारखंड सरकार प्रोवाइड करती है। झारखंड के जितने भी लोग हैं, हर ज़िला के लोग यहाँ पे जा सकते हैं और फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। इसमें अप्लाई करने के लिए आपको चार नियम हैं। देखिए पहला तो आपको जिला नियोजनालय में आपको Rejistration होना जरूरी है, उसका आपको दो जेरोक्स लेना होगा। उसके बाद दूसरा नंबर का जो बता दिया हूँ मैं नियम यहाँ पर आपको बता देता हूँ, जैसे कि इसमें आपको क्वालिफिकेशन का सारा डिटेल मतलब कि आपको सारा जेरोक्स कराना होगा। जैसे मतलब मैट्रिक पास आप है तो मैट्रिक पास का आपको जेरोक्स कराना होगा। उसके बाद तीसरा नियम जो यहाँ पर आपको बायोडाटा बनाना होगा। बायोडाटा में आपका नाम, फादर नेम, मदर नेम, आप क्या काम किए हैं, कितना पढ़ाई किए हैं, आपका पूरा डिटेल लिखा हुआ नज़र आएगा। उसमें आपको पूरा डिटेल भर लेना है। उसके बाद आपको वहाँ पे एक फ़ोटो लगाना है, साइन करना है और उसका जेरोक्स लगाना है। और चौथा नंबर में आपको 26 सितंबर 2018 को सुबह 10 बजे यहाँ पे पहुँचना पड़ेगा। तो इस प्रकार से आप मेले में शामिल हो सकेंगे और आपको वहाँ पे फॉर्म दिया जाएगा। बहुत सारा वहाँ पे दुकान जैसा वहाँ पे कंपनी टेंट लगाकर रोजगार का जो फॉर्म होता है वो रखी रहती है। आपको बस जाना है, आपको वहाँ पे नाम लिखा हुआ रहेगा। जो भी कंपनी में आप जाना चाहते हैं आप यहाँ से देख लीजिए कंपनी का नाम। जैसे कि देखिए यहाँ पे दो नंबर में लिखा हुआ construction industry development council Ranchi. तो आपको अगर इस कंपनी में जाना है, देखिए यहाँ पे बहुत सारा पोस्ट है, जैसे कि mason bar, shirting, carpenter, plumber, electrician, land surveyor, general work supervisor. तो ये सब सारा पोस्ट है। अगर आप इसमें से एक पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, मान लीजिए आप इलेक्ट्रीशियन के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, तो देखिए इसमें इंटरमीडिएट पास मांगा गया है और 18 साल से 35 साल तक के लोग फॉर्म को भर सकेंगे। तो अगर आपको इस कंपनी में जाना है तो यहाँ आप मेले में जाएंगे तो आपको ये कंपनी का नाम मिलेगा। तो जिस टेंट के पास आपको ये कंपनी का नाम मिलेगा उस टेंट के पास आपको चले जाना है और जो पोस्ट के लिए आपको अप्लाई करना है उस पोस्ट का वहाँ पे आपको फॉर्म मिलेगा। आप वहाँ पे फॉर्म मांग लीजिएगा, फॉर्म को भर लीजिएगा और अपना सारा जेरोक्स जो भी डॉक्यूमेंट है वो लगाकर आपको वहीं पे जमा कर देना है। और जब आपका सिलेक्शन प्रोसेस जब वो जाएगा, वो कंपनी में जाएगा, वहाँ पे फॉर्म छँटैया होता है। उसके बाद छँटाने के बाद फॉर्म आपका जो कॉलिंग करेगा, वहाँ से आपको कॉल करेगा और कॉल करने के बाद आपको बुलाया जाएगा। उसके बाद आपको थोड़ा सा एक्सपीरियंस वगैरह या फिर इंटरव्यू में आपको कुछ पूछा जाएगा। अगर आप इंटरव्यू में पास हो जाते हैं तो आपको सिलेक्शन ले लिया जाएगा। तो इस प्रकार से इसमें सिलेक्शन होता है और ये प्राइवेट कंपनी होती है जो कि बेरोज़गारों को रोज़गार देती है। तो इस प्रकार से इसका सिस्टम बनाया गया है। आप चाहे तो अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपने अभी तक जिला नियोजनालय का Rejistration नहीं कराया है तो आप मेरे इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में चले जाइए, वहाँ पे एक वीडियो का लिंक मिलेगा, आप उस पर क्लिक करके वीडियो को देख के सीख सकते हैं कि ऑनलाइन Rejistration किस तरह से किया जाता है। अगर आप रांची जिला से तो आपको रांची नियोजनालय का Rejistration करना होगा। अगर आप पाकुड़ जिला के हैं तो पाकुड़ जिला का आपका Rejistration करना होगा। अगर आप हजारीबाग जिला से हैं तो आपको हजारीबाग का जिला नियोजनालय का Rejistration करना होगा। तो इस प्रकार से इसका प्रक्रिया होता है। आप चाहें तो मेला में शामिल हो सकते हो, कोई बुराई नहीं है, बहुत ही बढ़िया कंपनी आती है और अच्छी अच्छी जॉब देती है। तो इस प्रकार से इसका पूरा सिस्टम बनाया गया। तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में इतना ही आपको अपडेट दूंगा।
आशा करता हूँ वीडियो में आपको सारा कुछ समझ में आ गया होगा। अगर आपको वीडियो में कुछ समझ नहीं आता है तो मेरे कमेंट बॉक्स में आप सवाल कर सकते हैं, मैं आपका रिप्लाई करने का ज़रूर कोशिश करूंगा। और आज के इस वीडियो में इतना ही जानकारी दूंगा। अगर आपको वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया होगा तो लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। और ऐसे ही रोजाना जॉब के अपडेट लगातार पाना चाहते हो तो हमारे चैनल को आज ही सब्सक्राइब करके बेल का आइकन जरूर दबाइएगा। उससे क्या होगा, हम जो भी वीडियो अपलोड करेंगे आपको उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सकेगा। तो चलिए आज के लिए इतना ही दोस्तों, धन्यवाद।